नमस्कार, जय हिंद। पूर्व सैनिक JCO OR के लिए लैब इन्विजिलेटर्स और ऑब्जर्वर्स के लिए VACANCY आया है और ये VACANCY पैन इंडिया है। पूरे काफ़ी सारे शहरों से हैं, इंडिया के काफ़ी सारे शहरों से हैं। आप अपने शहर से ही इस जॉब को कर पाएंगे। और ख़ास बात क्या है, ये जो जॉब है ये पार्ट टाइम है, इसको फुल टाइम मत लीजिएगा। ये पार्ट टाइम के हिसाब से आप कर सकते हैं। जैसे आप कोई जॉब कर रहे हैं या आप बिजनेस कर रहे हैं तो उसके साथ साथ में इसको आप इंक्लूड करके कर सकते हैं, क्योंकि ये ऑनलाइन एग्जाम्स में लैब इन्विजिलेटर्स और ऑब्जर्वर्स का रोल इसमें रहेगा। JCO, NCO सभी इसमें, OR सभी इसके लिए एलिजिबल हैं। तो अभी इसको डिटेल्स में देखूंगा, सब चीज़ बताऊंगा, वीडियो को थोड़ा आराम से देखिएगा, आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। सबसे पहले मैं इसको बताऊंगा कहाँ कहाँ ये VACANCY है, कौन कौन से सिटीज़ में अभी वैकेंसीज है। और ये जो VACANCY आया है ये CDAC की तरफ से आया है। मैं पूरा डिटेल्स में बताऊंगा आपको। अब सबसे पहले मैं ये बता दूं, CDAC का नाम लिया हूं तो ये है क्या, centre for development of advanced computing. अभी एज ऑफ नाउ जितने भी ऑनलाइन एग्जाम्स हैं तो उसमें मेजोरिटी ऑफ जो पार्ट है वो CDAC ही कंडक्ट करता है। और भी कंपनीज हैं जो आउटसोर्स की हुई हैं, बट यहाँ पे CDAC का भी एक इंपॉर्टेंट रोल है। तो ये चीज़ है। अब CDAC के बारे में आप जान गए। अब ये कहाँ कहाँ ये VACANCY है उसको देख लेते हैं। मैं सिटी वाइज इसका लिंक मैं टेलीग्राम चैनल पे भेजूंगा, आप उसको डि-, अ, पूरा डिटेल में चेक कर लीजिएगा। मैं खाली डिक्टेट कर देता हूँ, पढ़ लेता हूँ उसको, आप सुन लीजिए एक बार अगर नहीं दिख रहा है तो। आ-, आशा करता हूँ आपको दिख रहा भी होगा कि उसको मैं जूम आउट कर दिया हूँ। पोर्ट ब्लेयर, धनबाद, कटक, त्रिप-, तिरुपति, जमशेदपुर, राउरकेला। अब कितना VACANCY आप देख सकते हैं, उसके, अ, सिटी के पास वो दिया हुआ है। विजयवाड़ा, रांची, संबलपुर, विशाखापट्टनम, बेलगांव, पुडुचेरी, ईटानगर, बेंगलुरु, मोहाली, डिब्रूगढ़, मैंगलोर, जयपुर, गुवाहाटी, मैसूरू, जोधपुर, जोरहाट, एर्नाकुलम, उदयपुर, भागलपुर, कान्नूर, गंगटोक, छपरा, कोची, चेन्नई, गया, तिरुवनंतपुरम, कोयम्बटूर, मुजफ्फरपुर, थिस्सूर, मदुरई, पटना, लेह। देखिए लेह से भी कमेंट आता है, लेह में एक ही VACANCY है तो आप इसको अप्लाई कर पाएंगे। तिरुनेलवेली, उसके बाद नेक्स्ट है चंडीगढ़ ऑब्लिक मोहाली, भोपाल, वेल्लोर, भिलाई नगर, दुर्ग, ग्वालियर, हैदराबाद। उसके बाद नेक्स्ट है दिल्ली एंड एनसीआर, इसमें मैक्सिमम VACANCY है 115 VACANCY है। इंदौर, वारंगल, पणजी, जबलपुर, अगरतला, अहमदाबाद, छत्रपति संभाजी नगर, बरेली, राजकोट, कोल्हापुर, गाजियाबाद, सूरत, मुंबई।
नेक्स्ट है गोरखपुर, वडोदरा, नागपुर, झांसी, अंबाला, नासिक, कानपुर, फरीदाबाद, पूना, लखनऊ, गुरुग्राम, इम्फाल, मेरठ। नेक्स्ट है कांगड़ा पब्लिक हमीरपुर, इसमें 10 VACANCY है। हिमाचल से भी हमारे पास कमेंट आ रहे थे। उसके बाद शिलोंग में नहीं है एज ऑफ now, आता है तो आप इसमें फिल कर देंगे, जैसे ही उसमें आता है ना तो वहाँ पे आपको वो कॉन्टैक्ट करेंगे, बट आपको फिल करना है। मैं अप्लाई कैसे होगा वो भी बताऊंगा। नेक्स्ट है ग्रेटर नोएडा ऑब्लिक नोएडा, इसमें भी अच्छा VACANCY है, 20 VACANCY है। शिमला है, दीमापुर में भी अभी एज ऑफ now नहीं है, बट आप उसको फिल कीजिएगा, अपना चॉइस दीमापुर दीजिएगा, जो भी दीमापुर के हमारे पूर्व सैनिक हैं उन जैसे ही आपको वहाँ के लिए आएगा डिमांड तो आपको जरूर 100% आपको कॉल आएगा। उसके बाद प्रयागराज 35 VACANCY है, जम्मू के लिए 15 है, तो चलिए जम्मू के लिए भी अच्छा है इस बार। श्रीनगर के लिए 5 दिया हुआ है। बौरमपुर, गंजाम, ये 5 VACANCY. वाराणसी 25, तो वाराणसी से भी, अ, कुछ अपडेट नहीं आ रहा पा रहा था, तो जो भी पूर्व सैनिक part time में इसको करना चाहे तो 25 VACANCY है। उसके बाद भुवनेश्वर में 15 है, देहरादून में 25, हल्द्वानी में 10, दुर्गापुर में 5, जलपाईगुड़ी में 5, कोलकाता में 20 और सिलीगुड़ी। सिलीगुड़ी से हमारे पास काफ़ी कमेंट्स आ रहे थे, तो सिलीगुड़ी में 5 VACANCY है, इसको आप चेक कर सकते हैं, आप अपना इसके लिए अप्लाई करेंगे। तो ये तो हो गया, मैं सिटी का बता दिया। अब इसमें आपका सबसे बड़ा सवाल होगा कि इसमें सैलरी क्या रहेगा। तो सैलरी इसमें देखिए, सैलरी इसमें पर डे के हिसाब से, डेली वेज के हिसाब से है, और ये जो वेज उठाते हैं वो dgr का मिनिमम वेज, उस, उससे नीचे आपको नहीं मिलेगा। इसके ऊपर मैं वीडियो भी बना चुका हूँ। और ये देखिए मिनिमम वेज नोटिफिकेशन dgr का है, तो ये इसमें आप पूरा इसमें आप चेक कर सकते हैं, JCO हो या OR हो, आपको इसी हिसाब से ये सैलरी मिलने वाला है, पर डे के हिसाब से आपको यहाँ पे रहेगा। एक दिन एग्जाम कंडक्ट कराएंगे तो एक दिन के हिसाब से है। अब ये तो ही हो गया सैलरी का, तो यानी सैलरी अराउंड आप मान के चल सकते हैं, अराउंड जो मिनिमम जो सैलरी है वो 1000 मिनिमम रहने वाला है, वो मिनिमम उससे ऊपर ही रहेगा, बट मैं एक मिनिमम ले रहा हूँ, ये रहेगा। अब इसका लिंक कैसे मिलेगा आपको, आप मैं इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगा, जो कि अप्लाई लिंक है। तो वो कैसे आपको मिलेगा, आप यूट्यूब पे जैसे ये वीडियो है, अगर आप नहीं भी आप SAINIK WELFARE RESEARCH हमारी जो वीडियो देख रहे हैं उसमें आप वीडियो में जाइएगा, लेटेस्ट वीडियो में, तो ये लेटेस्ट वीडियो है अभी, उसमें आप यहाँ जैसे अभी वाला जो वीडियो देख रहे हैं इसके नीचे आपको कैसे लिंक मिलेगा वो बता रहा हूँ। ये वीडियो में, ये तो वीडियो का पार्ट है, ये जो ऊपर वाला जो स्क्रीन आप जो देख रहे हैं वो स्क्रीन का पार्ट है, वो वीडियो का पार्ट है। उसी के जस्ट नीचे ये डिस्क्रिप्शन, इसको बोलते हैं, ये टाइटल है जो ऊपर लिखा हुआ है।
उसको आपको उससे मतलब नहीं है। उसके जस्ट नीचे ये जो है ना, ये जो बॉक्स है, ये जो बॉक्स है, ये जो मैं हाईलाइट किया हुआ हूँ, इसको बोलते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स। यहाँ पे छोटा सा मोर लिखा हुआ है, उसको आपको क्लिक करना है। तो जैसे ही आप उसको क्लिक करेंगे वैसे आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। मैं टेलीग्राम चैनल पर इसका लिंक भेजूंगा, अगर आप टेलीग्राम पे हैं तो आपको आसानी है, नहीं है तो उन जो भी हमारे पूर्व सैनिक टेलीग्राम चैनल पे नहीं है उस उनके लिए बता रहा हूँ। तो आप ऐसे ये हो खुल गया, तो ये जो ये जो बॉक्स है ना, दिस इस बॉक्स को बोलते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स। आप नीचे आइएगा स्क्रॉल करके, तो यहाँ पे आपको यहाँ पर डिटेल्स मिल जाएगा। देखिए यहाँ जैसे ये VACANCY डिटेल्स है, तो इसका अप्लाई लिंक मैं लिख दूंगा, उसमें आपको अप्लाई लिंक मिल जाएगा, डायरेक्टली वहाँ से आप क्लिक करके डायरेक्टली अप्लाई करेंगे। खुद से ही मोबाइल से ही आपका एप्लीकेशन अप्लाई कर पाएंगे, कहीं इंटरनेट कैफे में जाने का जरूरत नहीं है, डायरेक्ट आप अप्लाई करेंगे, कोई भी आवेदन शुल्क इसमें नहीं है। तो ये आप I think ये समझ गए कैसे अप्लाई करना है। इसमें भी अगर आपको प्रॉब्लम हो रहा है तो मेरे को कमेंट कीजिएगा अप्लाई, क्योंकि इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डालूंगा, वहाँ आपको निकालने, मैं समझ गया, मैं यहाँ तक मेरे को उम्मीद हो रहा है कि आपको ये समझ में आ गया कैसे वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स से लिंक निकालना है। अब मैंने ये कवर कर लिया, how to कैसे अप्लाई करना है वो बता दिया। सैलरी क्या रहने वाला है, dgr वेज मिनिमम वेज उठाएंगे वो सिटी के हिसाब से डिफर करेगा, वेरी करेगा। तो ये इसके ऊपर मैं वीडियो भी बनाया हूँ वेज के ऊपर, dgr वेज के ऊपर, मिनिमम वेज जो अक्टूबर का अभी लेटेस्ट है, एक अक्टूबर 2024 से ये मतलब लागू हुआ है, तो उसको आप देख लेंगे, वीडियो देख लेंगे तो काफ़ी चीज़ क्लैरिटी आ जाएगा। जैसे वीडियो खत्म होगा वो, वो, वो वीडियो भी आपको मिनिमम वेज वाला दिख जाएगा। कंपनी का नाम मैंने बता दिया, CDAC, centre for development of advanced computing. इसके अलावा इसमें अप्लाई कर पाएंगे, ये केवल EXERVICEMAN के लिए है, ये vacancy only for exserviceman. अब आपका सवाल हो सकता है कि इसमें एज क्या रहेगा, तो एज का कोई मैटर नहीं है इसमें, ये सभी पूर्व सैनिक इसमें अप्लाई कर पाएंगे क्योंकि इसमें ये डेली वेज पे है और ये पार्ट टाइम ही है। आप इसको फुल टाइम कंसिडर ना करें क्योंकि फुल टाइम के लिए ये नहीं है, ये पार्ट टाइम के लिए है। जो भी पूर्व सैनिक कहीं जॉब कर रहे हैं, कहीं सरकारी हो प्राइवेट हो, कुछ भी कोई भी जॉब कर रहे हैं या आप बिजनेस कर रहे हैं, उन्हीं के लिए ये है, ताकि आप पार्ट टाइम में अपने ये सीख सकें। ओके, अब इसमें क्या स्किल्स चाहिए, आपको कंप्यूटर का ज्ञान होना चाहिए क्योंकि ये ऑनलाइन एग्जाम्स में आप वहाँ पे अपीयर होंगे और ऑनलाइन एग्जाम्स में आपकी वहाँ पे ड्यूटी ऑनलाइन एग्जाम्स में किस तरह से एग्जाम्स कंडक्ट कराना है वो चीज़ आपको देखना है, एग्जाम्स आपको कंडक्ट कराना है। जेसीओज का रोल रहेगा OBSERVER का, और जो हमारे OR हैं वो INVIGILATORS के रोल में रहेंगे। बट ऑब्जर्वर्स के लिए ज़रूरी नहीं है कि JCO ही, अगर NCO या OR हैं उनके पास क्वालिफिकेशन अच्छा है, उनको कंप्यूटर का नॉलेज अच्छा है, तो वो भी ऑब्जर्वर्स का रोल कर सकते हैं। तो ये डिपेंड करेगा। आप जैसे ही अप्लाई करेंगे तो आपको कॉल आएगा, मेल आएगा, उसके बाद आपका इंटरव्यू होगा जो कि ऑनलाइन मोड में होगा, ये मोबाइल से ही आपका होगा या हो सकता है आपको किसी जगह पे बुला के वहाँ पे इंटरव्यू हो, लेकिन जॉब लोकेशन आपके सिटी में ही होगा। तो सबसे प्लस पॉइंट यही है। और ये पार्ट टाइम है, पार्ट टाइम के हिसाब से करेंगे और ड्यूरिंग द मंथ एंड जितने एग्जाम्स आपने कंडक्ट कराए उस हिसाब से आपको सैलरी मिल जाएगा।
तो मैं ये समझता हूँ कि आपको ये पूरा क्लैरिटी आ गया कितना सैलरी है, लोकेशंस कौन कौन से हैं। लोकेशंस का ये मैं टेलीग्राम चैनल पे पोस्ट कर दूंगा, वहाँ से आप इसको देख लीजिएगा। Thanks for watching. अगर इसके अलावा भी अगर आपको कोई समस्या हो रहा है, कुछ पूछताछ करना होगा तो आप मेरे को कमेंट कर दीजिएगा, मैं उसका जवाब हंड्रेड परसेंट आपको दूंगा। बट यही है, ये केवल ओनली फॉर EXSERVICEMAN के लिए है, एज का कोई इसमें लिमिटेशन नहीं है। Thanks for watching, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।